दुनिया की सबसे बड़ी क्रिप्टो करेंसी bitcoin में कुछ ऐसा हुआ है जिसे पूरी दुनिया उसको बहुत ध्यान से स्टडी कर रही है। Bitcoin halving कंप्लीट हो गई है 20 अप्रैल 2024 को। आइए इस वीडियो में जानते हैं bitcoin halving क्या होती है। सबसे पहले ये जानिए कि जो bitcoin है ये एक क्रिप्टो करेंसी है। क्रिप्टो करेंसी का मतलब एक एसेट होता है जो आप ऑनलाइन ट्रेड कर सकते हैं और इसको as a medium of payment आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपने कोई सामान खरीदा, आप उसके सामान के बदले आप पैसे देने की जगह आप उसको एक क्रिप्टो करेंसी दे दें, आप उसको bitcoin पे कर दें, तो आप उसको ऐसा यूज़ कर सकते हैं। उसको बोलते हैं क्रिप्टो करेंसी। कई सारी क्रिप्टो करेंसीज होती हैं, उसमें से bitcoin एक करेंसी है। Bitcoin halving का मतलब ये होता है कि मान लीजिए पहले आप कुछ काम करते थे, उस काम के बदले आपको 100 bitcoin दिए जाते थे। अब आपको उसी काम को करने के बदले 50 bitcoin दिए जाएंगे। इसको कहते हैं कि जो आपको रिवॉर्ड मिलता था काम करने का, उस रिवॉर्ड को हाफ कर देना, यानी कि bitcoin halving कर देना। तो ये किन लोगों के लिए होता है? देखिए, bitcoin को जो लोग माइन करते हैं, माइनिंग का मतलब होता है bitcoin के एल्गोरिदम्स को क्रैक करके एक नया bitcoin क्रिएट कर देना, उसको बोलते हैं bitcoin माइनिंग। तो जो लोग bitcoin माइनिंग करते थे उनको पहले जितने बिटकॉइंस मिलते थे, अब उनको उसके हाफ bitcoin मिला करेंगे। bitcoin के क्रिएटर हैं सतोशी नाकामोतो। उन्होंने 2009 में bitcoin बनाया था और तभी ये कह दिया था कि लगभग हर 4 साल में bitcoin halving करी जाएगी। ऐसा इसलिए करा जाएगा क्योंकि टोटल bitcoin की जो क्वांटिटी है वो 21 मिलियन से ज़्यादा एक्सीड नहीं करेगी, क्योंकि हमें bitcoin की एक स्कार्सिटी बना के रखनी है, तभी उसका प्राइस ऊपर ड्राइव करेगा और उसको इन्फ्लेशन डिफ्लेशन के प्रेशर से बचा के रखना है। अभी as on date bitcoin already 19 million हो चुके हैं, तो इसलिए bitcoin halving करी जाती है। और ये पहली बार bitcoin halving नहीं करी गई है। 2009 में bitcoin लाया गया था जब एक ब्लॉक माइन करने के 50 bitcoin मिलते थे। फिर 2012 में bitcoin halving करी गई जब 50 bitcoin मिलने की जगह 25 bitcoin मिलने शुरू हुए। फिर 2016 में दोबारा halving करी गई जब एक ब्लॉक माइन करने के पहले 25 bitcoin मिलते थे, अब 12.5 bitcoin मिलने लगे। 2020 में फिर से halving करी गई जब 12.5 बिटकॉइंस मिलने की जगह 6.25 बिटकॉइंस मिलने लगे। अब 2024 में halving करी गई है, अब एक ब्लॉक माइन करने पे 3.25 बिटकॉइंस मिला करेंगे डेटा माइनर्स को। आप पूछेंगे कि इससे मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, मैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप डेटा माइनिंग करते हैं, आप bitcoin माइनिंग करते हैं, इसीलिए अभी तक आपको फ़र्क नहीं पड़ा है। जो लोग bitcoin माइनिंग करते हैं वो लोग बता रहे हैं कि उनको रेवेन्यू में अबाउट टेन बिलियन डॉलर्स का लॉस इसमें हो सकता है। तो लेकिन इन्वेस्टर्स इतने क्यों दुखी हो रहे हैं? वो ये कहते हैं कि जब जब भी bitcoin halving हुई है तब तब एक प्राइस राइज देखा गया है, बुल रन देखा गया है।
First halving जब हुई थी 2012 में, तब bitcoin का प्राइस जो अराउंड बारह डॉलर का था वो वन थाउजेंड डॉलर्स हिट कर गया था। 2020 में जो लास्ट halving हुई थी तो पचासी सौ dollar, eight thousand five hundred dollars का प्राइस bitcoin का सिक्सटी एट थाउजेंड डॉलर्स पास कर गया था। इस वजह से लेकिन देखा जाए तो अभी अगर हम प्राइस देखते हैं तो अभी bitcoin के प्राइसेस में कोई इतना ज़्यादा उतार चढ़ाव देखा नहीं गया है, एक बहुत ही एक म्यूटेड रिस्पॉन्स देखा गया है। ऐसा इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि जनवरी में यूएस सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन ने bitcoin ईटीएफ को अप्रूवल दे दी थी, जिससे bitcoin के प्राइसेस 73,000 डॉलर्स टच कर गए थे। ऑलरेडी जो चीज़ इतनी ज़्यादा प्राइसिंग होती है उसको और ऊपर लेके जाना एक ऐसा बबल बन जाता है, वो उस हिसाब से देखा नहीं जा रहा। और अगर बाई चांस अगर bitcoin का प्राइस एक लाख डॉलर टच भी कर गया तो आप देखिए उसको जो लोग बेचने पे आएंगे उसका जो सेलिंग प्रेशर आएगा हंड्रेड एक्स के मार्जिन से जो उसका सेलिंग प्रेशर आएगा, bitcoin का प्राइस क्रैश ना कर जाए उस टाइम पे, जो बिटकॉइंस के साथ ऐसा होता रहता है। सो ये कंसेप्ट होता है bitcoin का और bitcoin halving का। तो जैसे bitcoin एक क्रिप्टो करेंसी है, वैसी बहुत सारी अदर करेंसी है जिसको बोलते हैं इथीरियम, उसको बोलते हैं लाइट कॉइन, उसको बोलते हैं अलग-अलग करेंसी के अलग-अलग नाम से। तो अगर आप बात करेंगे कि इंडिया में bitcoin खरीदना या ट्रेड करना इलीगल नहीं है, लेकिन इसको एक वर्चुअल डिजिटल एसेट बोलते हैं जिसके प्रॉफिट्स के ऊपर थर्टी परसेंट टैक्स लगता है। लेकिन एक लीगल टेंडर नहीं है कि अगर आप कुछ सामान लेने जाएं और दुकान वाले से बोलें कि मैं पैसे नहीं दूंगा, मैं bitcoin दूंगा, तो वो ट्रांजैक्शन एक्सेप्टेबल नहीं होगी क्योंकि ये लीगल टेंडर नहीं है। तो चलिए अब आ गया है क्वेश्चन टाइम। आप क्विकली इस क्वेश्चन को देखिए और इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में क्विकली दीजिए। देखते हैं कि आपको कुछ समझ भी आया है इस वीडियो से या कुछ समझ नहीं आया। थोड़ी सी भी अगर क्यूरियोसिटी हो तो प्लीज़ इस क्वेश्चन को कमेंट करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। See you in the next video.